Assalamu alaikum dear students, welcome to our YouTube channel MathWithHassanAli. Today we discuss chapter number 7, Mathematics of class 7, Perimeter and Area of the figure, plane figures. Exercise 7B. Exercise 7B question number 1. Question number 1 में है Area of Parallelogram, जो हमने फार्मूला लिखा area of parallelogram is equal to base into height. अब इसी फार्मूले में हमें अगर क्वेश्चन नंबर 1 के ए पार्ट में बेस गिवन है, बेस हमारे पास है 12 सेंटीमीटर और हाइट गिवन है 7 सेंटीमीटर। फिर हम अगर एरिया फाइंड करें of parallelogram, area of parallelogram का फार्मूला है बेस इंटू हाइट। बेस है 12 सेंटीमीटर, हाइट है 7 सेंटीमीटर, तो 12 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे 84 सेंटीमीटर आएगा हमारा, सेंटीमीटर Square हो जाएगा Area of Parallelogram. ये ए पार्ट का आंसर है। अब अगर इसी क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन के दूसरे पार्ट में बी, बी पार्ट में हमारे पास जो एरिया का फार्मूला हम सेम ये यूज़ करेंगे, area is equal to base into height. अगर हमें एरिया गिवन है और बेस भी गिवन है, हाइट मालूम करनी है, तो हम क्या करेंगे, ये वाली हाइट जो है ये इधर ही रहेगी, बेस को हम उस तरफ लेकर जाएंगे, तो इसका फार्मूला हो जाएगा height is equal to area upon base. अगर फॉर सपोज़ आपको फार्मूले की तरतीब इस तरह करनी है कि आपके पास एरिया गिवन है, बेस मालूम करना है, हाइट गिवन है, ठीक है, ये वाली चीज़ गिवन है एरिया और हाइट, बेस मालूम करना है, तो फिर ये हो जाएगा base is equal to area upon height, क्योंकि एरिया इधर हाइट इधर मल्टीप्लाई कर रही थी, उस तरफ जाकर डिवाइड करेगी, ठीक है। ये दो कंडीशन आप बाकी पार्ट्स में दो में यूज़ करके इसका आंसर इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, नाउ अभी क्वेश्चन नंबर 2 है area of Trapezium. Area of Trapezium का फार्मूला है one upon two side one plus side two into height. Side parallel side one question में गिवन होती है, पैरेलल साइड टू और हाइट, ये तीन चीज़ें अगर गिवन है तो हम Area of Trapezium find कर सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे देखें कि इसके फार्मूले को दूसरे लिखने का तरीका ये है, one upon two side one को ए लिखते हैं, side two parallel side two को बी लिखते हैं और हाइट से मल्टीप्लाई करते हैं। ए पार्ट में हमारे पास पैरेलल साइड 1 यानी ए की वैल्यू 7 सेंटीमीटर है, पैरेलल साइड 2 यानी बी की वैल्यू 11 सेंटीमीटर है, हाइट 6 सेंटीमीटर है। तो हम यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे one upon two parallel side 1 की value 7 centimetre plus parallel side 2 की value 11 centimetre multiply by height है 6 सेंटीमीटर। तो अगर हम यहाँ पे पहले इनको प्लस करें तो ये हो जाएगा 18 सेंटीमीटर और मल्टीप्लाई में 6 सेंटीमीटर। फिर हम टेबल लगाएं यहाँ पे, 2 का टेबल 1 टाइम, 2 का टेबल 3 टाइम, तो 18 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 18 थ्री ज़ा हो जाएगा fifty four centimetre multiply centimetre centimetre square, ये ए पार्ट का आंसर हो जाएगा। अगर हमें इस फार्मूले की बाकी पार्ट्स में तरतीब अरेंजमेंट थोड़ी चेंज करनी है तो वो हम कैसे कर सकते हैं। फॉर सपोज़ हमें एरिया गिवन हो, parallel one upon two A और बी की वैल्यू भी गिवन हो, एच हाइट मालूम करनी हो। अगर ये वाली हाइट हमें मालूम करनी है, ये दोनों गिवन है, एरिया भी गिवन है, तो हम क्या करेंगे, वन अपॉन टू पहले टू उधर लेकर जाएंगे, ये टू ए बन जाएगा, और फिर ए प्लस बी की वैल्यू को प्लस करके उसको उससे डिवाइड कर देंगे यहाँ पर, मीन्स ये हो जाएगा ए प्लस बी। ये ए जो है एरिया है, ठीक है, आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो जाना, इसलिए मैंने आपको फार्मूले में साइड वन और साइड टू लिखवाया था, क्योंकि ए अगर एरिया लिखते हैं तो वो भी उधर मैचिंग हो जाता है, एच यहाँ पे सेम रहेगा, ठीक है। इस तरह हम फार्मूले की अरेंजमेंट कर सकते हैं। और अगर आपके पास फार्मूला इस तरह आ जाए, एरिया भी गिवन हो, साइड वन गिवन हो, साइड टू गिवन नहीं हो और हाइट गिवन हो, तो सबसे पहले हम जो है हाइट की वैल्यू पुट करके इधर टू से कट करेंगे, जो भी कट होगा, फिर जो है हाइट उधर जाके डिवाइड करेगी, तो एरिया अपॉन हाइट करेंगे, फिर जो इसका आंसर निकलेगा, फिर ए प्लस बी यहाँ सेम रहेगा, फिर जो आंसर निकलेगा वो वहाँ पे एरिया अपॉन हाइट माइनस वो ए हो जाएगा और बी की वैल्यू हमें मिल जाएगी, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है आप फार्मूले को किस तरह तरतीब दे के फिर आगे सॉल्व कर रहे हो। Okay, now question number three हम डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में ये डायग्राम आपको गिवन है। इस डायग्राम में ये Parallelogram है ए बी सी डी, ये दो साइड आपस आमने सामने Parallelogram की पैरेलल होती हैं और इक्वल लेंथ होती हैं, ठीक है। उसके बाद एक डॉटेड लाइन बनती है जो 90 डिग्री बनाती है और उसको हम कहते हैं हाइट। तो ये जो लाइन डी से लेकर यहाँ ई तक आ रही है ये हमारी हाइट है, और जो लाइन 90 डिग्री जिस लाइन पे बन रही होगी वो होगा बेस, मीन सिक्स हमारा है बेस ये वाला। तो जब एरिया में हम लिखेंगे यहाँ पर formula area is equal to base into height, तो उस वक़्त हमारे पास जो बेस होगा ये वाला सिक्स हो जाएगा, जो क्योंकि 90 डिग्री जिस पे बन रहा है, और फिर हाइट जो होगी नाइन हो जाएगी, ठीक है। तो सिक्स बेस होगा और नाइन हाइट होगी, ठीक है। उस तरह आपने जो है वो बेस और हाइट दोनों लिखने हैं। ये ख्याल रखना कि जिस जिस पे बन रहा है 90 डिग्री एंगल वो बेस है, जो 90 डिग्री बना रहा है, जैसे यहाँ पर टोटल लाइन 90 डिग्री बना रही है ये हाइट है, ठीक है। तो बेस इंटू हाइट करेंगे, एरिया ऑफ Parallelogram बनेगा। तो नाइन सिक्स ज़ा कितना होगा, सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर Square, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर जो है वो Perimeter फाइंड करेंगे।
Perimeter का फार्मूला है सेम Rectangle वाला, एरिया जो Perimeter of Parallelogram है वो सेम Rectangle वाला, length plus breadth, L plus B. अब ये लेंथ जो है इसमें ये एल जो है यहाँ पे हो जाएगी टेन और जो बी होगी वो होगी सिक्स, क्योंकि लेंथ हमारा बड़ी होती है और ब्रेथ हमारा छोटी होती है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे टू, एल है ten centimetre plus six centimetre, तो ये two into sixteen centimetre equal to thirty two centimetre हो जाएगा। कि टू को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी टू आ जाएगा। Okay students, now we discuss question number four. Question number four में हमारे पास ये Parallelogram है पी क्यू आर एस, इसके ऊपर दो हाइट बन रहे हैं, एक हाइट बन रही है एस टी, मतलब ये लाइन, तो ये बेस होगा पी क्यू। दूसरा हाइट हमारे पास बन रहा है एस यू, जिसका बेस होगा क्यू आर। तो हमारे पास जो मेजरमेंट गिवन है पी क्यू आर, यानी ये बेस हमें टेन सेंटीमीटर जो यहाँ पे गिवन है, क्यू आर टेन सेंटीमीटर है, एस टी हाइट है वो एट मीटर है और S U eleven point two metre है। पी क्यू की लेंथ हमें मालूम करनी है इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन में हम जो है वो Area of Parallelogram का फार्मूला यूज़ करेंगे, बेस इंटू हाइट वाला, पर वो दो दफ़ा यूज़ करेंगे क्योंकि ये दो हाइट हमें गिवन है। दोनों हाइट को इक्वल करके लिखेंगे, एरिया तो इक्वल होगा और वहाँ से हमें ये फ़ायदा होगा कि जो हमारे पास अननोन मेजरमेंट है वो हमें मिल जाएगी। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे base into height equal to base into height. First जो हाइट बन रही है जिस बेस पे वो लिखेंगे पी क्यू बेस है और एस टी हाइट है। सेकंड जो हाइट जिस बेस पे बन रही है वो है क्यू आर हाइट है, सॉरी क्यू आर बेस है और एस यू हाइट है। तो आपने यहाँ पर पी क्यू की वैल्यू तो मालूम करनी है, वो हमें सेम लिखेंगे पी क्यू। एस टी की वैल्यू हमें गिवन है इलेवन पॉइंट, तो एट, एस टी की एट मीटर, क्यू आर की टेन मीटर और एस यू की इलेवन पॉइंट टू मीटर। तो इलेवन पॉइंट टू को आपने टेन से मल्टीप्लाई करने देना, ये हो जाएगा hundred, one hundred twelve metre square. P Q की वैल्यू हमें मालूम करनी है तो टेन जो यहाँ पे एट यहाँ पे पी क्यू से मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाके डिवाइड करेगा। तो पी क्यू की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम जब वन हंड्रेड ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे एट से, वन टाइम टेबल लगेगा एट, एट, इलेवन पे एट का, बाकी बचेंगे थ्री, फिर टू नीचे उतार देंगे, फिर फोर टाइम थर्टी टू, तो आंसर आएगा फोर्टीन सेंटीमीटर। ये इस क्वेश्चन का आंसर है।
Okay student, now we discuss question number five. Question number five में हमें एक Trapezium की डायग्राम गिवन है। ये Trapezium है, इसके सिर्फ दो साइड पैरेलल होते हैं और दो साइड अनपैरेलल होते हैं। तो हम जब इसका फार्मूला यूज़ करते हैं, अगर हमें Area फाइंड करना है Trapezium का, तो Area का फार्मूला है one upon two parallel side one जिसको हम ए लिखते हैं और पैरेलल साइड टू जिसको बी लिखते हैं, मल्टीप्लाई हाइट लिखते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप भले साइड वन और साइड टू लिख दो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, ए बी की जगह पे साइड वन साइड टू लिख सकते हो। हम सिर्फ वो देखेंगे, आपको ऐसे पता चलेगा ये जो निशान लगे होंगे ना, ये पैरेलल साइड के निशान हैं, मीन्स आमने सामने ये साइड पैरेलल हैं, इक्वल नहीं होंगे, बस पैरेलल होंगे। तो Area of Trapezium अगर हमें मालूम करना है इस क्वेश्चन में तो वन अपॉन टू सेम रखेंगे। साइड पैरेलल साइड वन की वैल्यू है thirty five point five centimetre, parallel side two की वैल्यू है ट्वेंटी सेंटीमीटर और हाइट जो है वो नाइन्टी डिग्री जो बना रहा होगा वो हाइट होगा, जैसे यहाँ पर ये वाला हाइट है फिफ्टीन सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पर वन अपॉन टू हम सेम रखें और थर्टी फाइव में ट्वेंटी प्लस करेंगे फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा इस। और अगर हम फिफ्टीन का टेबल टू पे इधर लगा देते हैं तो सेवन पॉइंट फाइव बचेगा, तो सेवन पॉइंट फाइव से इसको मल्टीप्लाई करेंगे और ये वन अपॉइंट टू भी फिर कट हो जाएगा। ठीक है, फिर इसको आगे आप मल्टीप्लाई करके इसका जो भी आंसर है वो आपको खुद लिखना है। सेम बुक वाला क्वेश्चन है, इसमें कोई बस सिर्फ आपको फार्मूले में जो वैल्यू कहाँ से लेनी है वो ख्याल रखना है। फिर अगर आपको यहाँ पे नंबर सेकंड में Perimeter फाइंड करना है, Perimeter of Parallelogram का फार्मूला है A plus B plus Trapezium का सी प्लस डी, क्योंकि Perimeter of Trapezium में चारों साइड जो हैं वो अनइक्वल होते हैं, तो चारों साइड्स को हम यहाँ पर थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है, एटीन है, ट्वेंटी है, सिक्सटीन है, ये सारे हम ऐड करके रखेंगे। तो thirty five point five plus eighteen plus twenty plus sixteen, ठीक है, तो ट्वेंटी और सिक्सटीन थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में हम अगर एट प्लस करें तो forty four, four fifty four, fifty four में फिर हम थर्टी फाइव प्लस करें तो आंसर क्या आएगा, फिफ्टी फोर और थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव सेम रहेगा, यहाँ पे नाइन होगा, यहाँ पर एट होगा, एटी नाइन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर इसका आंसर आ जाएगा। Okay dear students, now we discuss question number six. Question number six में भी हमारे पास Trapezium के क्वेश्चन गिवन है। Trapezium की डायग्राम है पी क्यू आर एस। इस डायग्राम में हमारे पास पी क्यू की लेंथ गिवन है पैरेलल साइड वन की, पैरेलल साइड टू की लेंथ गिवन नहीं है, और जो बाकी यहाँ पर हाइट हमें गिवन है पी टी जो हाइट नाइन्टी डिग्री बन रही है टेन मीटर, और ये एस पी साइड गिवन है, और हमें इसमें Perimeter गिवन है फिफ्टी फोर पॉइंट सेवन और Area भी गिवन है। तो अगर ये दोनों चीज़ें गिवन है तो हमसे इन्होंने पूछा सिर्फ ये है कि आर एस की लेंथ कितनी होगी और क्यू आर की लेंथ कितनी होगी। आर एस मतलब ये पैरेलल साइड टू, ये जो आपको दिख रहा है इधर आर एस, ये वाली लेंथ इसकी गिवन नहीं है, और पी क्यू आर जो ये साइड है इसकी भी लेंथ गिवन नहीं है। तो सबसे पहले हम एरिया का फार्मूला यूज़ करेंगे। Area of Trapezium is equal to one upon two, A plus B लिख लो, यहाँ parallel side one plus side two लिख के मल्टीप्लाई बाय हाइट लिखो। तो एरिया हमें इधर गिवन है वन फिफ्टी मीटर Square, क्वेश्चन में ही लिखी हुई है, ठीक है। Area one fifty metre square equal to one upon two करेंगे। पैरेलल साइड वन की वैल्यू गिवन है ट्वेल्व, जगह ट्वेल्व मीटर और प्लस बी की वैल्यू हमें मालूम करनी है, हाइट है टेन मीटर। सबसे पहले हम टेबल लगाएंगे, टू का टेबल वन टाइम, टेन पे फाइव टाइम। तो ये फाइव मीटर जो यहाँ पे बचेगा वो उधर जाके वन हंड्रेड फिफ्टी को डिवाइड करेंगे उससे। वन हंड्रेड फिफ्टी मीटर Square को हम डिवाइड करेंगे फाइव मीटर से। फाइव का टेबल वन टाइम और इधर फाइव का टेबल थ्री टाइम, बाकी बचेगा थर्टी इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा ट्वेल्व मीटर प्लस बी, बाकी दो वैल्यू सेम रहेंगी, फाइव उधर चला गया। तो अगर हमें यहाँ पे थर्टी मीटर, यहाँ पे टेबल मीटर मीटर से कट हो जाएगा, एक मीटर बचेगा। Thirty metre equal to twelve metre plus B, ये वैल्यू मिल गई। तो अगर हम क्या करेंगे, ट्वेल्व जो इधर प्लस कर रहा है उधर जाके माइनस करेंगे, मीन्स बी की वैल्यू जो होगी होगी thirty minus twelve equal to eighteen metre. तो ये नंबर वन का आंसर हमें मिल गया। बी मीन्स बी की वैल्यू लिखें या हम उसकी साइड का नाम लिख दें और उसका नाम है आर एस, तो हम यहाँ पर आर एस भी लिख सकते हैं। आर एस के बाद हम फाइंड करेंगे जो साइड हमारे पास गिवन है क्यू आर। क्यू आर की लेंथ हमारे पास गिवन नहीं है, आर एस हमने फाइंड कर ली। आर एस हमें पिछले पार्ट में मिला था एटीन, मीन्स ये वाला हमारी साइड हो गई एटीन मीटर। ये तीन साइड हमें गिवन है, तो हम अब Perimeter का फार्मूला यूज़ करेंगे। Perimeter equal to A plus B plus C plus D, ये है Perimeter of Trapezium. तो Perimeter की वैल्यू है fifty four point seven metre equal to A की वैल्यू है, A means parallel side one, मतलब एक साइड फर्स्ट साइड की वैल्यू है ट्वेल्व मीटर प्लस फिर बी जो साइड है वो क्यू आर हमें मालूम करनी है, पर थर्ड एटीन मीटर, फिर फोर्थ है थर्टीन मीटर। इन तीनों को प्लस करेंगे, eighteen twenty thirty forty three, ये जगह फोर्टी थ्री Metre plus Q R, और यहाँ पे 54.7 मीटर सेम। अब हमें क्यू आर मालूम करना है तो हम क्या करेंगे, 54.7 मीटर में से माइनस करेंगे 43 मीटर, तो आंसर यहाँ पर आ जाएगा 11.7 मीटर, 11.3 मीटर क्यू आर की वैल्यू आएगी। ये आपका Perimeter का वैल्यू है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन में भी Trapezium ही है। ये आपके पास ए बी सी डी इसकी डायग्राम है। ये ए डी और बी सी ये दो पैरेलल साइड हैं और जो हाइट बन रही है 90 डिग्री है वो है, ये 90 डिग्री बना रहा है वो है ए बी, यही सेम जो है ना वो 90 डिग्री बना रहा है 12 सेंटीमीटर। तीन वैल्यूज़ हमें यहाँ पे गिवन है। तो हम अब इन्होंने कहा है कि हमें Area of shaded region, मतलब जिसमें कलर किया हुआ है इसका एरिया फाइंड करना है। बीच में जो ये शेप बन रहा है Triangle, इसको रिमूव करवा देना है। तो सबसे पहले हम Area of Trapezium फाइंड करेंगे, ठीक है। Area of Trapezium का फार्मूला है one upon two A plus B into height. अब यहाँ पर वन अपॉन टू फार्मूले का आ गया। ए जो है वो है A D, parallel side one जो है उसका नाम ए डी लिखेंगे और पैरेलल साइड टू का नाम बी सी लिखेंगे और हाइट जो है वो ए बी लिखी है। ये 90 डिग्री यहाँ पे बना रही, ये वाली साइड हमारी हाइट है। <clears throat> तो यहाँ पे one upon two A D की मेजरमेंट है टेन, बी सी की है फोर्टीन और हाइट की वैल्यू है ट्वेल्व। टू का टेबल वन टाइम, टू का टेबल सिक्स टाइम। बाकी यहाँ पर बच गया ये fourteen plus ten twenty four, twenty four को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी फोर को हम सिक्स से मल्टीप्लाई, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फिर वन ऊपर जाएगा, टू ऊपर जाएंगे, फिर सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, फोर्टीन, ये हो जाएगा one forty four. One forty four जो है ना हमारे पास आ गया इसका Area of Trapezium, मतलब पूरी फिगर का एरिया। अब हम क्या करेंगे, इसमें से ये Triangle की एरिया हम दोबारा निकालेंगे, Area of Triangle, A of Triangle मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो उसका फार्मूला है one upon two base into height. यहाँ पे बेस है, ये जो पैरेलल साइड है फोर्टीन, ये इसका बेस है, और जो हाइट है पहले वन अपॉन टू लिखेंगे और हाइट जो है वो दोबारा वही जो है सेम हाइट है जो वहाँ पे हमने लिखे ट्वेल्व। तो टू का टेबल हम लगाएंगे यहाँ पर सेवन टाइम लगेगा, सेवन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा एट्टी फोर सेंटीमीटर। अब हमें जो फिगर की एरिया फाइंड करनी है, मतलब फाइनल जो Trapezium में से या Triangle की एरिया निकाल के बाकी इसकी एरिया जो बचती है, तो वो हम लिखेंगे वन फोर्टी फोर सेंटीमीटर में से Square में से हमने eighty four centimetre square minus कर देंगे, ठीक है। बाकी बचेंगे सिक्सटी सेंटीमीटर Square, तो वो बचेगी शेडेड रीजन की एरिया। ये हमारा आंसर है।